हाय एवरीवन, आपके अपने चैनल Incredible Success में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग Jharkhand gk के previous year questions को डिस्कस करेंगे। ये सारे क्वेश्चंस दरोगा मेंस में आए हुए हैं, जिसका एग्जाम 21 नवंबर 2017 में हुआ था। तो फ्रेंड्स चलिए बिना देर किए हुए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोग वीडियो को लाइक करें और ऐसे इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। जिन्हें भी इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए होगा वो हमारे टेलीग्राम चैनल Incredible Success से जुड़ सकते हैं। चलिए देख लें पहला सवाल, झारखंड में राजमहल पहाड़ियों में कौन से प्रमुख जनजाति वास करती है? सौर्य पहाड़िया, असुर, भूमिज या इनमें से कोई नहीं? आप लोग जल्दी जल्दी कमेंट करके आंसर बताएं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सौर्य पहाड़िया। झारखंड में राजमहल पहाड़ियों में सौर्य पहाड़िया जनजाति वास करती है। सौर्य पहाड़िया यह जनजाति झारखंड राज्य में आदिम जनजाति के रूप में चिन्हित है और इस जनजाति को संथाल परगना का आदि निवासी माना जाता है। सौर्य पहाड़िया के युवा गृह को कुड़वाह कहा जाता है और इसके वधु मूल्य को पोन कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इतनी जानकारी आप लोग ध्यान में रखेंगे। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, मुंडा दुरद कब प्रकाशित हुई थी? 1942, 1947, 1857 या फिर 1948। राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए 1942। मुंडा दुरद 1942 ईस्वी में प्रकाशित हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोडरमा बिहार के किस जिले को स्पर्श करता है? जहानाबाद, नवादा, गया या इनमें से सभी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नवादा। कोडरमा जो कि बिहार के नवादा डिस्ट्रिक्ट को स्पर्श करता है। फ्रेंड्स इस वीडियो में टोटल 30 क्वेश्चन है, तो वीडियो के अंत में आप अपना स्कोर जरूर शेयर करें कि 30 में आपके कितने मार्क्स आए। वंदना उत्सव मुख्य रूप से किसके लिए मनाया जाता है? पशुओं के लिए, अविवाहित कन्याओं के लिए, लड़कों के लिए या फिर महिलाओं के लिए? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पशुओं के लिए। वंदना जो उत्सव है ये मुख्य रूप से पशुओं के लिए मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड में एलिफेंट रिजर्व कहाँ है? हजारीबाग, पलामू, कोडरमा या पूर्वी सिंहभूम? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पूर्वी सिंहभूम। झारखंड में एलिफेंट रिजर्व पूर्वी सिंहभूम में है। पूर्वी सिंहभूम में दलमा अभ्यारण्य है जिसकी स्थापना कब हुई है? 1976 में। 1976 ईस्वी में ही आपका हजारीबाग अभ्यारण्य, पलामू अभ्यारण्य, महुआ टाड़ अभ्यारण्य और दलमा अभ्यारण्य, और दलमा अभ्यारण्य में हाथी परियोजना की शुरुआत की गई है। तो राइट आंसर क्या होगा? Option D. Next question, Jharkhand में लागू की गई मुख्यमंत्री जनमन योजना का उद्देश्य क्या है?
ऑप्शंस आप लोग पढ़ लें और आंसर करें। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, औद्योगिक विकास और पर्यावरण के बीच संतुलन बनाए रखने के लिए। मुख्यमंत्री जनवन योजना जो स्टार्ट किया गया झारखंड में, इसका उद्देश्य है औद्योगिक विकास और पर्यावरण के बीच संतुलन बनाए रखना। Right answer option B. Kharkai नदी कहाँ से निकलती है? सिमलीपाल, त्रिकुट पहाड़ी, पारसनाथ पहाड़ी या झरिया? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सिमलीपाल। खरकई जो नदी है ये झारखंड के सिमलीपाल से निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लावालौंग मेला का आयोजन झारखंड के किस जिले में किया जाता है? कोडरमा में, चतरा में, रांची में या फिर रामगढ़ में? तो फ्रेंड्स ये जो मेला है लावालौंग मेला, इसका आयोजन झारखंड के चतरा डिस्ट्रिक्ट में किया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनगणना 2001 के अनुसार झारखंड में गांवों की संख्या कितनी है? ध्यान देंगे, जनगणना 2001 के अनुसार पूछा गया है। ऑप्शन है 35,158, 31,545, 32,620 या फिर 42,510। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 32,620। जनगणना 2001 के अनुसार झारखंड में गांवों की संख्या 32,620। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड में आदिवासी के सरहुल उत्सव के दौरान किसकी पूजा की जाती है? आदिवासियों के द्वारा जो सरहुल उत्सव मनाया जाता है उसमें किसकी पूजा की जाती है? साल वृक्ष, भगवान शिव, रुद्र या फिर चंदन वृक्ष? राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, सरहुल उत्सव में साल वृक्ष की पूजा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहाड़ी, दूध और ढेलका किस जनजाति की शाखाएं हैं? जनजाति का नाम बताना है जिसकी शाखाएं पहाड़ी, दूध और ढेलका है। ऑप्शन से संथाली, हो, मुंडा या खड़िया। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी खड़िया। खड़िया जनजाति की शाखाएं हैं पहाड़ी, दूध और ढेलका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के किस क्षेत्र में नलकूप के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई की जाती है? गोड्डा में, रांची, पलामू या लोहरदगा? फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लोहरदगा। लोहरदगा जिले में नलकूप के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किन चट्टानों को धात्विक खनिज का भंडार कहा जाता है? धारवाड़ युगीन, कुड़प्पा युगीन, विंध्यान युगीन या फिर इनमें से कोई नहीं?
राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए धारवाड़ युगीन। धारवाड़ युगीन की चट्टानों को धात्विक खनिज का भंडार कहा जाता है। मुख्यमंत्री लाडली लक्ष्मी योजना किससे संबंधित है? ग्रामीण कन्याओं से, आदिवासी कन्याओं से, बीपीएल कन्याओं से या फिर सभी कन्याओं से? मुख्यमंत्री लाडली लक्ष्मी योजना ये बीपीएल कन्याओं से संबंधित है। Right answer option C. Next question, Chhinnamastika मंदिर कहाँ है? तो ये झारखंड के रामगढ़ जिले के रजरप्पा में स्थित है। कहाँ है? रजरप्पा में छिन्नमस्तिका मंदिर। The grammatical construction of the Ho language कब प्रकाशित हुआ था? 1856, 1849, 1840 या फिर 1877? राइट आंसर होगा ऑप्शन सी 1840। 1840 में the grammatical construction of the Ho language प्रकाशित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा कबीला संयुक्त परिवार की बंद टोली कहलाता है? हो, मुंडा, संथाल या गोंड? तो फ्रेंड्स गोंड जनजाति में गोंड कबीला संयुक्त परिवार की बंद टोली कहलाता है। निम्न में से किसने भारत के पहले स्वतंत्रता संग्राम 1857, जिसे सिपाही विद्रोह भी कहा गया है, उसमें भाग लिया था? ऑप्शन देखिए, शेख भिखारी, शाहिद लाल, विश्वनाथ सहदेव या फिर सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी। क्योंकि भारत का जो पहला स्वतंत्रता संग्राम 1857 में जो हुआ था उसमें शेख भिखारी ने भी भाग लिया था, शाहिद लाल ने भी और विश्वनाथ सहदेव ने भी। तो right answer option D. Next है, इनमें से कौन सा बोकारो में स्थित नहीं है? Panchet hydro power station, Chandrapura thermal station, Bharatiya Visfotak limited या फिर Tenughat thermal hydro power station. इसका राइट आंसर बनेगा option A, Panchet hydro power station. ये आपका बोकारो में स्थित नहीं है। बाकी जो ऑप्शन दिए हुए हैं, चंद्रपुरा थर्मल स्टेशन ये आपका बोकारो में है, भारतीय विस्फोटक लिमिटेड ये भी बोकारो में है और Tenughat thermal hydro power plant ये भी बोकारो में है। ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option A. Next है, केंद्रीय खनन और ईंधन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? धनबाद, बोकारो, रांची या जमशेदपुर? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option A, Dhanbad. केंद्रीय खनन और ईंधन अनुसंधान संस्थान झारखंड के धनबाद जिले में है। छोटा नागपुर क्षेत्र के पहले क्रांतिकारी कौन थे जो अंग्रेजों से संघर्ष करने के दौरान शहीद हो गए थे? रामनारायण सिंह, कुंवर सिंह, बुद्धू भगत या बिरसा मुंडा?
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बुद्धू भगत। बुद्धू भगत छोटा नागपुर क्षेत्र के पहले क्रांतिकारी थे जो कि अंग्रेजों से संघर्ष करने के दौरान शहीद हो गए थे। मुंडा का कौन सा उत्सव सरहुल कहलाता है? बापर्व, कर्मा, देसाई या फिर इनमें से कोई नहीं? जिसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बापर्व। मुंडा का जो सरहुल उत्सव है ये बापर्व के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट, झारखंड के किस शहर में यूरेनियम प्रसंस्करण कारखाना शुरू किया गया है? साहिबगंज, रांची, गढ़वा या घाटशिला? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी घाटशिला। घाटशिला में यूरेनियम प्रसंस्करण कारखाना शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, छोटा नागपुर की आदिवासी क्रांति कब हुई थी? 1858 टू 59, 1889, 1820 या फिर 1913 से 1914? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 1858 से 1859 छोटा नागपुर की आदिवासी क्रांति हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरायकेला की मिट्टी किसकी लय के साथ जीवंत है? ऑप्शन से छऊ, इकतारा, पैंकिया या फिर संथाली। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए छऊ। सरायकेला की मिट्टी छऊ लय के साथ जीवंत है। नेक्स्ट है, जावा उत्सव किसके द्वारा मनाया जाता है? अविवाहित लड़के, विवाहित पुरुष, अविवाहित कन्याएं या फिर विवाहित महिलाएं। तो फ्रेंड्स ये जो जावा उत्सव है जो कि झारखंड में मनाया जाता है ये अविवाहित कन्याओं के द्वारा मनाया जाता है। राइट आंसर क्या होगा? Option C. किस खदान से टिस्को को लौह अयस्क की आपूर्ति की जाती है? नोआमुंडी, बैलाडेला, बाबा बुदन या फिर क्योंझर? आप लोग कमेंट करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नोआमुंडी। नेक्स्ट है, बाल गरीब समृद्धि योजना किसके लिए है? सभी बच्चों के लिए, बीपीएल बच्चों के लिए, माता नवजात के लिए या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स ये जो बाल गरीब समृद्धि योजना है ये माता और नवजात के लिए है। किसके लिए है? माता और नवजात के लिए। निम्न में से किस रूप में मोंडा का प्रसिद्ध कहानी सोसो बग्गा है? गाथा गीत के रूप में, गीत के रूप में, कविता के रूप में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स मोंडा की जो प्रसिद्ध कहानी सोसो बग्गा है ये गाथा गीत के रूप में है। राइट आंसर क्या होगा? Option A. छोटा नागपुर अधिग्रहण अधिनियम कब पारित हुआ? 1908 में, 1902 में, 1857 में या फिर 1923 में? तो इसका राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए 1908 में। छोटा नागपुर अधिग्रहण अधिनियम 1908 में पारित हुआ था।
तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक करें, बिना लाइक किए वीडियो को बंद ना करें। और फ्रेंड्स, अगर आपको 2021 की पार्ट में 4-5 पार्ट में अगर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, जल्दी फिर वीडियो अपलोड कर दी जाएगी। और जितना हो सके इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारे चैनल के द्वारा जो भी वीडियो अपलोड की जाए उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और जिन्हें भी PDF चाहिए होगा वो हमारे टेलीग्राम से जुड़ के वहाँ से PDF ले सकते हैं। Okay friends, thank you for watching this video. Take care till the next session. Bye.